यादों की खटी मीठी देग में सुरों का तड़का लगाने के लिए मैं एक बार फिर हाजिर हूँ उस महफिल को सजाने के लिए जिस महफिल का नाम है सुहाना सफर विद अन्नु कपूर सिर्फ 92.7 बिग एफिन पर बिना वक्त गवाय शुरू करता हूँ आज के इस शो को जहां मैं बताऊंगा SD बर्मन की काम्याबी में उनके एक नौकर का खादिम का क्या कॉंट्रिबूशन है क्यूं वो अपने नौकर से चेक करवाया करते थे अपनी दुने इसके साथ ही आज आज आपको इस शो में पता चलेगा महान कलाकार मुकेश जी की नेक दिली दरिया दिली का एक किसा जिसे बयान किया था अनादर ग्रेट सिंगर महिंदर कपूर जी ने और हवाई जहाज में सफर करने के लिए अमजद खान को कौन सा डर खाय जा रहा था ये सब कुछ ये सारे किसे आज की ही मैं फिल्म में बात करेंगे सुनीलदत और माला सिनह स्टारर फिल्म गुमराह की इस फिल्म की कहानी का आइडिया बियार चोपड़ा साहब को हिंदी सिनिमा के दो स्टार्स की रियल लव स्टोरी की वजह से आया इस फिल्म में उस औरत की कहानी को दिखाया गया जिसे गायक से प्यार हो जाता है मगर उसके हालात उसे इस मोड पर ले जाते हैं कि उसकी शादी शुदा बड़ी बहन की मृत्ति हो जाती है और वो अपने प्रेम का त्याग कर बड़ी बहन के बच्चों की देखभाल के लिए अपने जीजा यानि बड़ी बहन के पती से शादी कर लेती है बाद में एक बार फिर उसका सामना अपने प्रेमी से होता है एक तरफ उसका प्यार है तो दूसरी तरफ उसका फर्ज फिल्म प्रेम और कर्टव्य के इसी दवंद की कहानी थी ब्यार चोपड़ा को मिली इंस्पिरेशन हिंदी सिनमा के सुपरस्टार थेस्पियन दिलीप कुमार और उनकी प्रेमिका कामनी कौशल के असली जिन्दगी की कहानी से दिलीप साब और कामनी कौशल जी ने कई हिट फिल्में दी और दोनों की ऑन स्क्रीन जोड़ी भी बहुत जमती थी पर दोनों की 1950 में आई फिल्म आरजू के बाद दोनों ने ये निर्णय किया कि अब वो साथ काम नहीं करेंगे इसके पीछे जो कारण था वो ये था कि दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे पर ये बात दोनों को मालुम थी कि इस प्यार का कोई अंजाम नहीं हो सकता इस प्रेम का कोई भविश्य दर इस नो फ्यूचर क्योंकि दिलिब कुमार से मिलने से पहले कामनी कौशल शादी शुदा थी गुमरा फिल्म की कहानी की तरह ही कामनी कौशल की एक शादी शुदा बड़ी बहन थी जिनकी एक एकसिडेंट में डेथ हो गई थी अब सवाल था कि कौन बच्चों का ख्याल रखेगा तो फैमिली के प्रेशर ने फैमिली के समझाने पर कामनी कौशल ने अपनी स्वर्गवासी बहन के पती से शादी कर ली और बच्चों की देखरे का जिम्मा अपने उपर ले लिया पर शादी हो जाने के बाद भी उन्होंने फिल्मों में काम करना नहीं छोड़ा और इसी के चलते उनकी मुलाकात हुई दिलीप कुमार से फिल्मों में साथ काम करते करते प्यार हो गया और इसी प्रेम की वज़ा से कामनी कौशल बहुत वक्त तक इसी उधेर बुन में दुविधा में रही कि क्या वो दिलीप कुमार साहब के साथ चली जाएं या फिर अपना फर्ज निभाते हुए बहन के बच्चों का ख्याल रखें और अंत में उन्होंने एक भारती नारी की तरह ये फैसला लिया कि वो अपने परिवार, पती और बड़ी बहन के बच्चों के लिए अपने प्यार की गुर्बानी दे देंगी और इस फैसले के बाद उन्होंने दिलीब कुमार साब से अपने रिश्टे खत्म करते हुए उनके साथ फिल्मे तक करने से मना कर दिया ये हिट जोडी थी इस किसे से फिल्म इंडस्ट्री के उस जमाने के सारे लोग वाकिफ थे और उनमें से एक थे प्रोड्यूसर डिरेक्टर बियार चोपड़ा उन्हें लगा कि इस कहानी पर एक बहुती सशक्त फिल्म बनाई जा सकती थी और ऐसा ही हुआ और हमारे साब ने फिल्म बन कर आई मास्टरपीस गुमराह इस फिल्म में काम करने के लिए बियार साहब ने दिलिप कुमार को पहले अप्रोच किया था दिलिप साहब ने रिफ्यूस कर दिया और रोल चला गया दत साहब को सुरील दत साहब को कामनी कौशल जी का रोल किया माला जी ने, माला सिनह ने इस revolutionary idea को इस bold subject को जनता ने स्विकार किया और तीन फिल्म फेर और एक national award भी में SD बर्मन की काम्याबी में उनके एक नौकर का खादिम का क्या contribution है क्यूं वो अपने नौकर से चेक करवाया करते थे अपनी दुने झाल